हेलो फ्रेंड, ये देखिए सोन की rehu ताज़ी मछली। देखिए पापा खरीद के लाए हैं, देखिए उसको काट रहे हैं। आप लोग सोच रहे होंगे पापा क्यों काट रहे हैं, पर नहीं, हम हमको चोटेदार मछली को नहीं काटने आता है। पहले इसका चोइटा छुड़ाइए अच्छे से या फिर इस काटिए, हमको नहीं आता है। देखिए परी और मेरी मम्मी के छोटा बाबू देखिए कितना एंजॉय कर रहे हैं मछली ले लेके हाथ में और पानी में डाल रहे हैं, कह रहे हैं कि चल रहा है, जबकि हम बोल रहे हैं कि मरी हुई मछली नहीं चलेगी, पर बोल रही है ऐसे उसको हिला हिला के कि नहीं मम्मी देखो पूँछ हिला रही है। तो हम बोले कि ठीक है, तो खूब इंजॉय कर रहे हैं। हम आपको पहले वाले वीडियो में देखिए बताए थे कि बहन को देखने वाले होटल में आने वाले हैं, तो हम लोग गए थे पूरा फैमिली। तो लड़का लड़की एक दूसरे को पसंद कर लिए हैं और शादी सेट हो गया है। हम अब मई में ही सोलह को एंगेजमेंट है होटल में। आपको हम वीडियो डालेंगे एक एक रस्म और एक एक चीज़ का। फिर जून में ही शादी सेट भी हो गया है। अभी कार्ड उड नहीं छपा है, कुछ अभी हुआ नहीं है, बस खाली एंगेजमेंट वाला है कि एंगेजमेंट पहले कर लेंगे, तब उसके बाद कोई भी चीज़ अब मार्केटिंग करेंगे। और जो भी हम मार्केटिंग किए हैं आपको वो भी वीडियो डालेंगे एंगेजमेंट वाला। देखिए कितना ध्यान से एक एक मछली को पापा धो रहे हैं मेरे। आप लोग भी अगर कभी गांव में आए तो ज़रूर सोन के मछली का टेस्ट एक बार लीजिए, कितना अच्छा होता है। जो लोग खा रहे हैं बस उन्हीं के लिए, वो नहीं तो जो नहीं खाते हैं कोई बात नहीं। देखिए हल्दी मिला के रख दिया जाएगा, क्योंकि इसमें कोई मसाला नहीं मिलाया जाता है, बस हल्दी, क्योंकि ये ऐसे ही बहुत टेस्टी और अच्छा लगता है। देखिए हम नमक मिला के उसको देखिए छान रहे हैं, और छानने के बाद जो तेल बचेगा उसी में हम फोरन जरा देंगे, जिसको चरपाता और मिर्च जीरा से बस, और कुछ नहीं डालना है। फिर देखिए थोड़ा सा प्याज डालेंगे, और प्याज में गलने, प्याज गलने के लिए देखिए तुरंत नमक डाल देंगे। आ तब तक हम भूनेंगे इसको जब तक गोल्डन ब्राउन ना हो। और गोल्डन ब्राउन हो तब हम मसाला डालेंगे। मसाला के लिए लहसुन, अदरक, सरसों, जीरा और गोल मरीच, बस इतना ही चीज़ डालेंगे, ज़्यादा चीज़ नहीं डालेंगे। अब मिर्ची स्वाद अनुसार डालिए और नमक, क्योंकि कोई ज़्यादा मिर्ची खाता है कोई कम, और नमक का भी वही है, तो हम लोग बहुत मिर्ची कम खाते हैं, नमक भी बहुत कम, तो इसलिए देखिए हम मसाला भी डाल दिए। उसको देखिए हम भून रहे हैं, तब तक मसाला भूनिए जब तक तेल ना छोड़े। आप एक्स्ट्रा मसाला कुछ मत डालिए, नहीं गरम मसाला, नहीं चिकन मसाला, नहीं मछली मसाला, कुछ मसाला नहीं, बस यही एकदम देसी स्टाइल में बनाइए, एकदम इतना टेस्ट लगेगा कि आप लोग शहर का मछली।